हाई गाईज वोलकम बैक टू मैं यूटूब चैनल आइम बैक विद दे अनदर न्यू फीडियो और आज के वीडियो में मैं कुछ अलग बताने वाली हूँ सो टाइटल से अब को पता चल चुका होगा आज मैं बत काने वाली हूँ 3D Metro Plastic Drawers के बारे में जो मैंने Flipkart से भाई किया है जहां मैं अपनी हर मेकप को स्टोर करती हूँ इससे मेरा मेकप सेफ रहता है तूटता नहीं है सो जानने के लिए वीडियो को एन तक ज़रूर वाच कर आगे बारे से बाईले मेकशर के अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को हिट कर लिया है ताकि मेरी कोई भी फ्यूचर अपडेस अब से मिस्स ना हो सो विदाउन फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट एड आज मैं बत काने वाली हूँ 3D मेट्रो प्लास्टिक ड्रॉयर्स के बारे में जो मैंने फ्लिप कार्ट से बाई किया है और मुझे इतना पसंद आया कि मैंने एक ओडर किया था लेकिन उसके बाद में मैंने और एक ओड 48.6 इंच तक इसका वेट है उनली 4.5 kg डेप्थ है इसका 15.4 इंच अब सोच सकते हो जो बहुत ही अच्छा है अब इसके अंदर बहुत सारा चीज स्टोरेज कर सकतो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी कि मैंने इसमें कितना सारा मेक अप स्टोर करके रखा है आप सेल का वेट करना सेल पे अपको यह हमेशा ओफर पे थोड़ा कम पे मिल जाएगा लेक मैंने जब इसको पर्चेस किया था तब सेल चल रही थी और मैंने इसको 1034 डूपीस में मिल गया था मुझे तो मैंने सोचा के ले ले लेती हूं मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया थ जो बहुत कुप सुरत लगता है मुझे यह वाला रिसीव हुआ था आप देख सकतो बहुत सरे कलर वराइटी है मैंने जो पर्चेस किया है वह यह वाला अगर को कलर फुल नहीं पसंद तो आप सिंगल जो एक कलर काता है उस पे भी अप जा सकते हो अब अपने हिसाब से ड जासे लेक्री जासदे अडिके कल एक अधीर उसने ct कर करके मुझे दिया है मैं बहुत ज़्याधा खुश वर गई तो मैंने बोला कि आप सेट का लो मैं वीडियो बना लेती हूँ क्योंकि मुझे यूट्यूब पे डालना है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि आपको इसके साथ एक शीट रिसीब होगा जिसमें 2, 3, 4 and 5 लेयर्स का उप्शन है अब अपने हिसाब से इसका जो लेयर है वो चूस कर सकते हो और कलर ऑप्शन इसमें बहुत सारे है अब देख सकते हो पीछे आपको इसको कैसे इंस्टॉल करना है उसकी सारी इंस्ट्रक्शन बगेरा दिया गया है अपको पार्सल में से ही रिसीब होगा पीलर्स बेस प्लेट जो भी है चलिए मैं आपको दिखाते हूँ को इसको कैसे सेट करना है बेस प्लेट बगेरा सब कुछ इसके अंदर ही आता है आपको बस एक के बाद एक लेयर क्रियेट करना है सो या इस सो एजी गाइस सो गाइस अब भी बन के देडी हो चुका है अब देख सकते हो इसकी हाइट अन कलर कॉम्बिनेशन भी अब देख सकते हो बहुत ही कुपसूरत लग रहा है और मैंने इसमें अपना साड़ा मेकप जो है स्टोर करके अल्रेडी रख दिया है I hope कि आपको ये वाला ड्रॉयर पसंद आए अगर आप भी मेरे तरह केर लेस हो एंड इधर उदर फेक रहे होते हो अपना मेकप तो प्लीज जल्दी ये वाला ड्रॉयर को पर्चेस कर लो बहुत अच्छी क्वालिटी का है आप रिग्रेट नहीं करोगी ये हंडेट परसं मिल दे है और भी निव निव वीडियो के साथ तिल देन बाई लव यू